बरेला थाना व गौर चौकी में पुलिस द्वारा मादक पदार्थ के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बरेला से चार आरोपियों को आठ किलो गांजा व स्विफ्ट कार के साथ गिरफ्तार किया गया है।
गौर चौकी अंतर्गत गांजा की तस्करी में लिप्त मोटरसाइकिल में दो आरोपियों को भी तीन किलो गांजा सहित पुलिस ने पकड़ा है। आपको बता दें कि बरेला पुलिस व अपराध शाखा की संयुक्त कार्रवाई के चलते मुखबिर से सूचना मिली कि एन एस थर्टी बाईपास के पास से सफेद स्विफ्ट कार में आरोपियों द्वारा मादक पदार्थ गांजे की तस्करी की जा रही है। वहीं सूचना पर टीम गठित करते हुए नाकाबंदी कर सामने से आ रही स्विफ्ट कार को रोका गया। वहीं कार की तलाशी लेने पर पिछली सीट में एक बैग में तलाशी लेने पर मादक पदार्थ आठ किलो गांजा कीमत अस्सी हजार रुपए का गांजा पाया गया। वहीं उसमें बैठे चार आरोपियों को गांजे सहित हिरासत में लेते हुए एनडीपीएस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। इसके साथ ही बरेला गौर चौकी अंतर्गत पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुखबिर की बताई गई सूचना के आधार पर मोटरसाइकिल से मादक पदार्थ गांजे की तस्करी में लिप्त दो आरोपियों को घेराबंदी करते हुए दबोचा है, जिनके पास से मादक पदार्थ तीन किलो गांजा पाया गया है, जिसे जब्त करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं पुलिस ने बताया कि बरेला थाना अंतर्गत गांजे की तस्करी में लिप्त चार आरोपी आशीष गोटिया, पप्पू वर्मन, कृष्णा श्रीपाल, दुर्गेश बरखड़े को गिरफ्तार किया गया है। वहीं तिलहरी में गांजा सहित दो आरोपी शुभम सोनी व सक्षम श्रीवास्तव को तीन किलो गांजा सहित गिरफ्तार कर सभी आरोपियों के ऊपर एनडीपीएस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। Bureau report, voice of right.